जहिंद हम जानेंगे 12 जुलाज 2013 से बनने वाले करंट अफेर्स के बारे में तो पहला कोशन देखते हैं पहला कोशन है भारत और किस देश ने रुपए में दुरुपच्छी बेपार शुरू किया है तो भारत और बांगलादेश ने अभी हाली में रुपए में मतलब यह हुआ कि भारत और बांगलादेश से जो भी अब तक ब्यापार होते थे वह अमेर्की डॉलर में हुआ करते थे लेकिन अब भारत और बांगलादेश जो ब्यापार करेगा आपसी ब्यापार वह रुपए में करेगा रुपए में लेंदेन करेगा जो भी लेंदे क्या है धाका कि बांगलादेश की राजदानी धाका और बांगलादेश का मुद्रा क्या है बांगलादेश की मुद्रा है टका और बांगलादेश के राष्टपती कौन है बांगलादेश के राष्टपती है मुहम्मद सहाबुद्दीन बांगलादेश के राष्टपती कौन तो केस कला बोड के गठन की मंजूरी अभी दिल्ली राज ने दी है क्योंकि बाल काटना वी अपने आप में एक कला होता है आज कल तो है रिस्टाइल अलगाला के चल रहे हैं कोई इधर से गायब करवा रहा है यह सब हैरिस्टाइल चल रहा है तो यह केस काटना वी बाल कौन है दिल्ली के सीम के जरिवाल जी है के जरीवाल के जरीवाल के जरीवाल अर्विंद के जरीवाल जी है अर्विंद के जरीवाल जी है और दिल्ली के उपराजपाल कौन है तो दिल्ली के उपराजपाल है विने कुमार सक्सेना कौन है दिल्ली के उपराजपाल विने अगला question देखते हैं भारत 34 वे अंतरराष्टी जीव विग्यान ओलंपियाड में 4-6 पदक जीत कर कौन से अस्थान पर रहा है तो भारत 34 वा जीव विग्यान ओलंपियाड में 4-6 पदक जीत कर पहले अस्थान पर रहा है पहली बार भारत इसमें पासिपेट किया था और पहली बार ही ये पहले हस्थान पे रहा है इस साल ये अंतराष्टी जीव विग्यान उलम्पियाड कहां हुआ है तो ये हुआ है सन्युक्त अरब अमिरात में UAE में UAE के अल एन सहर में हुआ है अगला question देखते हैं कहां पर अब साधी ब्याह जैसे समाजिक कारेकरमों को भी पार्क में करने की मंजूरी दी गई है तो ये दिल्ली में दी गई है दिल्ली में क्योंकि दिल्ली की जो जनसंख्या वह बढ़ती ही जा रही है तो इसलिए हमेशा लौज बुक करना या फिर मे देखिया है कि एक ही समय पर बहुत लोगों का महरत हौल में जरूत पढ़ सकता है तो यह सब देखते हुए दिल्ली सरकार ने अब यह फैसला लिया है कि यह जो समाजिक कारेकरम होंगे वह पार्क में भी किये जा सकते हैं अगला question देखते हैं किस राज्य ने अन्भाग य पांक किलो एक्स्टा चाल जो मिलता था उसके जगह पर आब नगदी रूपया मिलेगा पांक किलो चाल देखर अलग से फांक किलो के जगह नगदी रूपया दे दिया जायगा और यह करनाट कम हुआ है तो करनाटक के राजपाल कौन है थावर चंद गहलोत और करनाटक के सीम कौन है तो सिधा रमया करनाटक के सीम कौन है सिधा रमया करनाटक के सीम है अगला क्योशन देखते हैं किस आयाइटी ने अमेरिका के प्रेडिटर ड्रोन की तरह ही स्वदेशी आर्टिफिस्यल इंटिलिजेंस आत्मगाति ड्रोन बनाया है तो यह अभी तब भारत अमेरिका से प्रेडिटर ड्रोन लिया करता था या फिर किसी और भ आत्मगाति जो आर्टिफिस्यल इंटिलिजेंस आत्मगाति ड्रोन यह आयाइटी कानपूर ने बना लिया है तो इससे यह होगा कि हमें बीदेशी जो ड्रोन है उस पर निर्वर नहीं होना पड़ेगा अपने देश में ही कानपूर में स्वदेशी आर्टिफिस्यल इंट तोड़ा है तो भारत के रुद्रांश ने ये टोकियो ओलंपिक का जो रिकार्ड था उसको तोड़कर अपने नाम वर्ल्ड रिकार्ड कर लिया है तो ये सबसे अधिक रिकार्ड को तोड़कर रोद्रांच्छ ने अपने नाम World Rocky Again कि अगला क्वेस्टन देखते हैं Canada Open Badminton Championship किसने जीता है और गाला ओपन सेहरी कुसम बाला जीता है अपने देश के ही भारत क ty ये छेचनन ने ये कुन प्रधा ओपनी कुझी जीता है अब लचन जीता है तो ये किसको हरा के जीते हैं तो चीन के ली सिफ्हें को हरा कर लचे सेन ने ये ऑपन बैडमिंटन कानाडा ऑपन बैडमिंटन चेंप्यरंशिप को जीत लिया है अगला question देखते हैं youth world championship तिरंदाजी में किसने gold medal जीता है तो ये जो Youth World Championship तिरंदाजी है उसमें पार्थ सालूंखे ने उसमें पार्थ सालूंखे ने गोल्ड मेडल जीता है ये पार्थ सालूंखे अपने ही देश के हैं भारत के ही हैं तो ये गोल्ड मेडल जीते हैं तो किसको हरा कर जीते हैं पार्थ सालूंखे जी ये कोरिया के ति एक्जाम में बहुत काम आएंगे अब ऐसे कोशन अगले दिन मिलेगा करण्ट अफेर्स का तब तक के लिए जय हिंद कि अगर आगर दो